यह देखिए फ्रेंज तीसी के लेड़ू के लिए गुड़ कटा रहा है बलका बलका गर्धा खना है हाई फ्रेंज आज हम बनाने जारे हैं तीसी का लड़ू इसके लिए चाहिए उसके लिए चाहिए तीसी बांजडे काटा और चाल काटा जिसको हमने पहले से भून के रख लिया है और पीस के रख लिया है हुआ है यह देखिए कि हमें जाओ कि अब dagen अच्छे अब टूना हुआ हैं काल यह डिए अपया मिला हुआ तक आपको जो भी suburbs पसंदें परफ लाएं कि यह देखे फ्रेंस इसमें आप हम लोग इसमें देखे आप देशी घी मिल रहा है यह देखे फ्रेंस अच्छे से इसमें घी डालना है जाना चाहिए यह देखे फ्रेंस गी जादा होना चाहिए अभी गी जब तक इसमें मिक्स हो रहा है चलिए अधर गुड को दिखाते हैं उसक जो गुड काटे थे यह देखें फैंस जो गुड काटाया था भी वो पाग हो रहा है इसमें यह पूरे अच्छे से पाग होगा भी यह देखें यह देखें यह पाग हो चुका है 5-6 मिनट यह पाग होए पाग होने के बाद ऐसा दिखेंगा कुछ यह देखिए इसमें गुड़ ढ़ा हार si गुड़ दाला रहा है को दुड़ का पाक अब आशेकी टालदोनेड़ leg भीड़ दालने के सबस्ट यह यह ऑफ़ मिक्स कैने ला किये त्होड़ धूड़ दालते जाएब धाल्ध त्हूड़ धर्या ओदो भीड़ यह देखे फ्रेंस इसमें आप गड़ी डला रहा है यह देखे फ्रेंस अब यह गरम रहेगा तभी बनाना पड़ेगा अब देखे अब लड़ू बनाने का दिखा रहा है यह देखे यह देखे फ्रेंस इसे गरम रहेगा अभी जल्दी जल्दी बनेगा इसी पूरा सारे बनाने के बाद हम आपको दिखाते हैं फ्रेंस यह देखे फ्रेंस इस यह लड़ू नॉट्स इदन्र बहुत ज्यादा कहते हैं ठंड के मौसम में इसको शुबा में ब्रेश करने के बाद दो लड़ू जरूर खाते हैं यह इसको ठंडे मौसम में खाना चाहिए क्योंकि यह बहुत जादा गरम करता है नॉट इंग जादा ठंड़ रहता है ना इसलिए वहाँ पर बहुत जादा खाना चाहिए लोग है यह दिखिए इतना बन चुकहाँ पूरा बनने के बाद आपको दिखा रहे हैं यह बाबु भण जल्दी जल्दी सब लोग मिलक बना रहा है गार्ट तेखिए गार्ट इसको हम लोग अच्छा थे एकर से गोल्ड रांड रोन करेंगे मुझे अभी लल्ची आने लगा है फ्रेंट्स यह देखिए फ्रेंट्स यह लड्डू फुल रेड़ी हो चुकी है फ्रेंट्स खाने में भी टेस्टी है यह बहुत फाइदा सकता है फ्रेंट्स लाइक किजिए शेर किजिए कमेंट किजिए और सब्सक्राब करेंजिए बाइबाइ फ्रेंट्स